गोरा नाम का एक आदमी था। वो थोड़ा सा कम अकल था और लोग उसका बहुत मज़ाक उड़ाते थे। सबको पता था कि वो कितना बेवकूफ़ है और इसीलिए लोग अक्सर उसका फ़ायदा भी उठाते थे। एक शाम को गोरा अपने घर में बहुत उदास बैठा था। उसे ऐसे उदास देखकर उसकी पत्नी राधा आई और बोली, क्या हुआ जी? आप कुछ परेशान नज़र आ रहे हैं। फिर से कोई समस्या हो गई क्या?
हाँ राधा, आज मुझसे एक बड़ी गलती हो गई और इसीलिए मालिक ने मुझे काम से निकाल दिया।
क्या? लेकिन अभी अभी तो आपको इस कपड़े की दुकान पर काम मिला था और इतनी जल्दी आपको काम से निकाल भी दिया गया। अरे, ये तो आपने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया। आप कम से कम एक महीने तो हर नौकरी पर टिक ही जाते थे, लेकिन यहाँ तो आपको पंद्रह दिन में ही निकाल दिया गया।
हाँ राधा, मैं भी यही सब सोच रहा था, ऐसे तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी।
अच्छा वो सब छोड़ो, कौन सा ये कोई नई बात है? आप तो पहले ये बताइए कि आखिर आपसे गलती क्या हुई।
अरे, मालिक ने कल ही हम सबसे कहा था कि उन्हें दुकान पे कोई ऐसी स्कीम चलानी है जिससे कि दुकान पे लोगों की भीड़ लग जाए और बिक्री खूब बढ़ जाए।
तो फिर क्या किया आपने?
फिर क्या, मैंने दुकान के बाहर एक बड़ा सा बोर्ड लगा दिया कि खरीदो एक और पाओ एक, बिल्कुल मुफ़्त मुफ़्त मुफ़्त। अरे राधा, तुम सोच भी नहीं सकती हो, जितनी साड़ियाँ पूरे हफ़्ते में बिकती थीं, उतनी साड़ियाँ एक दिन में बिक गईं, लेकिन फिर भी मालिक खुश नहीं हुए और मुझे धक्के मार के दुकान से निकाल दिया।
हाँ हाँ और भला क्यों खुश होते आपके मालिक? आपने उन्हें एक दिन में महीने भर का नुकसान जो दे दिया। अब चलिए छोड़िए ये सब। मैं खाना गर्म करती हूँ, चलिए चलकर खा लीजिए और कल से फिर नई नौकरी ढूँढने पर लग जाइएगा। गोरा और राधा खाना खाकर सो जाते हैं और अगली सुबह गोरा एक बार फिर से नया काम ढूँढने के लिए निकल पड़ता है। काफ़ी तलाशने के बाद गोरा को एक बगीचे का मालिक मिलता है। उस आदमी का एक फलों का बगीचा था। गोरा उसी बगीचे के मालिक से काम मांगने लगा।
हम्म वो तो मैं समझ रहा हूँ गोरा कि तुम्हें काम की ज़रूरत है, पर तुम्हें तो यहाँ का पूरा इलाका जानता है और सबको पता है कि तुम कितने बड़े बेवकूफ़ हो। तो भला तुम्हें अच्छे से जानते हुए भी मैं तुम्हें काम पे क्यों रखूँ? हम्म कहीं तुमने मेरा भी नुकसान करवा दिया तो?
अरे नहीं नहीं, आप मुझे एक मौका देकर तो देखिए, मैं आपको पूरा विश्वास दिलाता हूँ कि मैं आपके लिए बहुत अच्छे से काम करूँगा। और तो और, आप चाहे तो मुझे हम्म, दूसरों से कम पैसे पर भी काम पे रख सकते हैं।
कम पैसे देने की बात सुनकर मालिक के मन में लालच आ गया। उसे लगा कि ये फ़ायदे का सौदा है। उसने गोरा की हरकतों को नजरअंदाज करते हुए उससे कहा,
अच्छा ठीक है, अब तुम इतना गिड़गिड़ा रहे हो तो मैं तुम्हें काम पर रख ही लेता हूँ। लेकिन ध्यान रहे, अगर काम में जरा सी भी चूक हुई तो मैं तुम्हें फ़ौरन निकाल फेंकूँगा। हम्म?
जी जी बिल्कुल, आपको शिकायत का एक भी मौका नहीं मिलेगा। बस आप मुझे काम पे रख लीजिए।
हाँ हाँ ठीक है। चलो अब जाओ यहाँ से और कल समय पे आ जाना।
फिर क्या था, अगले ही दिन से गोरा फलों के बगीचे का रखवाला बन गया और सारे गांव में ये बात फैल गई। पर गांव में कुछ लड़के थे जिन्हें हर वक्त बस शरारत सूझती थी। जब उन्हें ये पता चला कि गोरा को नया काम मिल गया है और अब वो एक फलों के बगीचे का रखवाला बन गया है, तो उन्होंने तय कर लिया कि वो फलों की चोरी करने जाएंगे।
अरे दोस्तों, तुमने वो खबर सुनी क्या? यहाँ पास में जो फलों का बगीचा है उसका रखवाला गोरा है। <laughs> वो बेवकूफ गोरा, अरे उसे बगीचे में बैठाने से अच्छा तो बगीचे को ऐसे ही छोड़ दिया होता। एक ही तो बात थी। <laughs> हाँ भला वो गोरा क्या बचाएगा बगीचे के फलों को। चलो चल कर जरा थोड़ी फलों की चोरी हो जाए। हम्म, बड़े दिनों से किसी बगीचे के ताजे ताजे मीठे मीठे फल नहीं खाए हैं। <laughs> हाँ सही बात है। और याद है ना, उस बगीचे का जो असली मालिक है वो कितना बुरा है। पिछली बार हमने उसके बगीचे से सिर्फ चार आम क्या खा लिए थे, उसने हमारी कितनी पिटाई की थी। तो अब हम एक तीर से तीन तीन निशाने मार पाएंगे, हमें फल भी मिल जाएंगे, मालिक से बदला भी ले लेंगे और गोरा को तो बेवकूफ बना ही लेंगे। <laughs>
ये सुनकर बाकी दोनों दोस्त भी हंसने लगते हैं। फिर क्या था, तीनों लड़के चल पड़े फलों को चुराने के लिए बगीचे की तरफ। लेकिन जैसे ही वो बगीचे में घुसने लगे, गोरा ने उन्हें रोक दिया। गोरा बगीचे के बाहर ही कुर्सी डालकर बैठा हुआ था।
अरे अरे, कहाँ घुसे चले आ रहे हो? यहाँ अंदर जाना सख्त मना है। देख नहीं रहे हो क्या? ये बड़े सेठ का बगीचा है।
अच्छा ऐसा है क्या? माफ करना, हम जरा रास्ता भटक गए थे। वो क्या है ना, हम भटक भटक के इतना थक गए थे कि हमने देखा ही नहीं कि ये बगीचा है।
अच्छा ठीक है, अगर तुम भटके हुए हो तो कोई बात नहीं, पर अब तुम लोग जाओ यहाँ से और मुझे मेरा काम करने दो।
हम चले तो जाते, लेकिन जब हम सही रास्ता तो जानते ही नहीं है तो भला जाएं कहाँ? क्या तुम हमारी मदद नहीं करोगे? देखने में तो तुम बड़े ही भले आदमी मालूम होते हो।
हाँ हाँ क्यों नहीं, अरे मदद करना तो बड़े ही पुण्य का काम होता है। मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा। बताओ तुम्हें कहाँ जाना है?
ये देखो, इस पर्ची पे जो पता लिखा है ना, हमें वहीं जाना है। सुबह से भटक रहे हैं, अब जाके एक भला आदमी मिला है जो हमारी मदद कर सके।
अरे ये जगह ये तो यहाँ कुछ दूरी पे ही है। चलो, मैं तुम्हें रास्ता दिखा देता हूँ। यहाँ तो तुम पंद्रह से बीस मिनट में पहुँच जाओगे।
क्या? लेकिन तुम्हें तो यहाँ रखवाली का काम मिला है ना? तो अगर तुम यहाँ से गए तो बगीचे की रखवाली कौन करेगा? ये तो बड़ी लापरवाही हुई।
अरे हाँ, ये बात भी सच है। हम्म मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता फिर तो, माफ़ करना।
क्या यार मिंटू, अगर उन्होंने हमारी इतनी मदद करने की सोची, हमें रास्ता दिखाने को कहा, तो क्या तुम उनकी इतनी भी मदद नहीं कर सकते? क्या तुम तब तक उनके लिए यहाँ बैठकर बगीचे की रखवाली नहीं कर सकते हो? हम्म?
हाँ हाँ, ये अच्छा रहेगा। जब तक मैं इन दोनों को रास्ता दिखाकर आता हूँ, तुम यहीं बैठकर बगीचे की रखवाली करना और ध्यान रहे, किसी भी आदमी को अंदर घुसने मत देना।
अच्छा, वो तो ठीक है, पर मुझे अकेले बड़ा डर लगता है। मैं यहाँ अकेले नहीं रुक पाऊँगा। ओहो मेरे भोले दोस्त, कोई बात नहीं, मैं हूं ना, मैं यहाँ तेरे साथ रुकूँगा ताकि तुझे डर ना लगे।
ठीक है, तुम दोनों रुक जाओ, हम अभी आते हैं।
अरे रुको रुको, मैं और मिंटू भी तो बच्चे ही हैं। अगर कोई बगीचे में घुसने की कोशिश करेगा तो भला हम दोनों अकेले यहाँ कैसे रुक पाएँगे? एक काम कर गोलू, तू भी हमारे साथ ही रुककर रखवाली कर, हम तीनों मिलकर ज़रूर सामने वाले को रोक लेंगे। हाँ ये भी ठीक है।
अरे अरे, ये तुम तीनों कैसी बातें कर रहे हो? फिर भला मैं रास्ता किसको दिखाऊँगा?
अरे गोरा भैया, अगर आपको ये रास्ता पता ही है तो आपको ये बात भी तो पता होगी कि इस रास्ते पर एक परचून की दुकान है। हाँ, तो हमने सुना है कि उस दुकान में एक बहुत स्वादिष्ट इमली वाली खट्टी टॉफी मिलती है, तो असल में हमें वहाँ से एक टॉफी लेनी है। ये लीजिए पूरे एक रुपए। तो जब तक हम तीनों मिलकर बगीचे का ध्यान रखते हैं, क्यों ना आप ही जाकर दुकान से टॉफी ले आए।
गोरा का दिमाग ये सब सुनकर बहुत ज़्यादा चकरा जाता है और उसे कुछ भी समझ नहीं आता, इसलिए वो कुछ कहता नहीं, बस चुपचाप गोलू की बात मान लेता है और मौका पाते ही तीनों दोस्त बगीचे में घुस जाते हैं। बगीचे में घुसकर वो तीनों खूब फल खाते हैं और इतना ही नहीं, वो तीनों बहुत सारे फल अपने झोले में डालकर चुरा कर भी ले जाते हैं। जब तक गोरा लौटकर बगीचे में आता है, तीनों दोस्त फलों के साथ रफू चक्कर हो चुके थे। गोरा फिर से बगीचे के बाहर बैठकर रखवाली करने लगता है कि तभी वहाँ बगीचे का मालिक आ जाता है। जैसे ही मालिक बगीचे के अंदर जाता है और वहाँ की हालत देखता है तो वो गुस्से से लाल पीला हो जाता है। वो ज़ोर से चिल्लाकर गोरा को अंदर बुलाता है। गोरा दौड़ते हुए अंदर आता है और मासूमियत से मालिक से पूछता है।
गोरा मालिक को सारा किस्सा सुना देता है, जिसके बाद मालिक के गुस्से का तो ठिकाना ही नहीं रहता।
हे ऊपर वाले, तूने मुझे मेरे कौन से कर्मों की इतनी बुरी सजा दी? मैं तो बर्बाद हो गया। मेरी मती मारी गई थी जो मैंने इसको काम पे रखा। चल, दफ़ा हो जा, दफ़ा हो जा मेरी आँखों के सामने से और दोबारा कभी मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना।
फिर क्या था, बेवकूफ़ गोरा अपनी किस्मत को कोसते हुए वहाँ से चला गया और लग गया एक नए काम की तलाश में।